हेलो नमस्कार। बहुत से यंगस्टर्स मुझे पर्सनली मैसेज कर कर और कमेंट्स में भी बोला है कि मैम वीडियो बनाए how to convince your parents for love marriage, for intercaste marriage. देखिए ये प्रॉब्लम तो है जब हम किसी ऐसे सोसाइटी से हटकर किसी ऐसे इंसान से प्यार करते हैं जो कि हमारे कास्ट में नहीं है या हमारे सरनेम में नहीं आता है या हमारे पेरेंट्स पसंद नहीं करते हैं, तो वहां पे प्रॉब्लम जरूर होती है और वहां पर हमारा दिमाग कश्मकश में जाता है कि कन्विंस कैसे करना है। अब ये वीडियो अगर आप देखते हैं तो आप डेफिनेटली कन्विंस कर पाएंगे। मैं ऐसे सात इंपॉर्टेंट टिप्स देने वाली हूं जो डेफिनेटली आपकी शादी कराकर ही रहेंगे। Hi, I am Dr Neha Mehta. मैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, एक मनोवैज्ञानिक हूँ और पिछले दस साल से प्रैक्टिस कर रही हूँ। ऐसी साइकोलॉजिकल टिप्स देने वाली हूँ जो आपकी मैरिज को करवाकर ही थमेगी। लेकिन इससे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे, इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो चलिए, मैं आपको बता रही थी कि अपने पेरेंट्स को कन्विंस कैसे करना है। टिप नंबर वन, पहले ये समझिए कि क्या मैं श्योर हूं। ऐसा है नहीं कि मैंने अभी कन्विंस करना शुरू किया और पेरेंट्स की बातें मुझे इतनी इंपॉर्टेंट लगी कि मैंने अपने पार्टनर को जोड़ ही दिया कि नहीं चलो वो जो कह रहे हैं वो सही कह रहे होंगे। पहले खुद से परखें कि क्या ये पार्टनर मेरे लिए ठीक है। सारे एस्पेक्ट्स को खुद टटोलें as a female as a male की सेक्सुअली, पर्सनली, फाइनेंशियली, सोशली, क्या हर तरीके से मैं इस बंदे के साथ खुश रह पाऊंगी या रह पाऊंगा। ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ मैं भावनाओं में बहता जा रहा हूं या मेरे को कोई अट्रैक्शन अपनी तरफ खींच रहा है। इस चीज को समझिए कि क्या मैं सेटिस्फाइड हूं, और अगर मैं सेटिस्फाइड हूं तो आपके पास अनगिनत कारण है अपने पेरेंट्स को कन्विंस करने के। जब आपके पास वो कारण वाली लिस्ट पता चल जाएगी, जब आपके पास वो लिस्ट है that why my current partners या my choice is better than और will be my parent choice, आप कन्विंस डेफिनेटली कर पाएंगे। आपके पास कुछ ना कुछ रीजन जरूर हैं उनसे बात करने के। टिप नंबर टू, हमेशा कोशिश करें कि एक फैमिली मेंबर जो एल्डर है, जिसे मेरे मम्मी पापा बहुत ज्यादा मानते हैं या समझते हैं, उससे जरूर इन्वॉल्व करें अगर आप उस पर ट्रस्ट करते हैं। जैसे कोई अंकल हो सकता है, कोई कजन हो सकता है जिसकी तरह तुम्हें हमेशा बनने के लिए प्रेशराइज किया जाता है, फले सोनू को समझ, उसने तो बहुत अच्छी इंजीनियरिंग की है, बहुत समझदार है। ऐसे अगर किसी को भी आप कन्विंस कर सकते हैं कि वो अपने पेरेंट्स को समझाए तो आपकी गेम ऑब्वियसली ऊपर आ सकती है। इट इज एज सिमिलर कि अगर घर में किसी की पहले कोई intercaste marriage हुई है, Love marriage हुई है, तो आपका करना आसान हो जाता है क्योंकि आपके पास एक एग्जाम्पल है दिखाने को कि देखो वो भी खुश है और मैं कर सकता हूँ। टिप नंबर थ्री, हमेशा ऐसे उनको कोई प्रोग्राम्स दिखाएं या ऐसे केसेस सुनाएं जहां Love marriage और या intercaste marriage सक्सेसफुल हुई हैं कि अरे बाबा ये मैरिज तो बहुत अच्छी चली है और ऐसे में ना उनकी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी होती है। आजकल के टाइम पे कुछ पता तो है नहीं है, किसी भी इंसान की आप गारंटी नहीं ले सकते, तो अगर अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो तो शादी ठहर जाती है। इस तरह से आप अपने पेरेंट्स को गुड स्टार्ट के स्टार्ट स्टार्ट करोगे तो वो डेफिनेटली कन्विंस हो जाएंगे। टिप नंबर फोर, कभी भी सारी जिम्मेदारी खुद मत लो। सबसे पहले उस मेल या फीमेल को अपने पेरेंट्स से मिलवाओ जरूर। कभी-कभी हमको कुछ करना ही नहीं होता है, जब हमारे पेरेंट्स उनके साथ कम्युनिकेट करते हैं as a colleague, as a office member, as a friend, तो उनकी बॉन्डिंग इतनी अच्छी हो जाती है या अपने पेरेंट्स ऑटोमेटिकली गेस कर देते हैं कि मेरा बच्चा इसके साथ खुश है। तो आप हमेशा खुद से मत सारा सीन बनाने का वेट करो और साथ साथ छुपाओ मत। कई बार ऐसे होता है कि पेरेंट्स से आप छुपा लेते हो तो जिस दिन उन्हें पता चलता है वो इतना ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं, या आपका कोई लेटर पकड़ा जाता है, आपका कोई मैसेज पकड़ा जाता है, या आप उसके साथ दिखते हुए पकड़े गए, तो फिर वो और गुस्सा हो जाते हैं कि हमें बताया नहीं गया। अगर आप खुद से धीरे-धीरे बात करना शुरू कर देंगे तो हो सकता है कि डेफिनेटली वो बॉन्डिंग बैठ जाए। टिप नंबर फाइव, हमेशा इस चीज का ध्यान रखें कि अगर आप अपने पेरेंट्स को कन्विंस करना चाहते हैं तो उनको जल्दी शादी करने के लिए प्रेशराइज ना करें। देखो, मेरे को कोई चीज पसंद नहीं है और आप मुझे उसके लिए प्रेशराइज कर रहे हो कि नहीं मेरे को ये पसंद है, मुझे इससे करना है, तो टाइम के पीछे क्यों भागना है? तुम्हें समझ में आना चाहिए कि उनके दिमाग में वो चीज फीड होने में उनकी पर्सनालिटी पे उनकी इज्जत है, समाज है, सोसाइटी है, उन सब में वो धीरे-धीरे चेंज आने में टाइम लगेगा। अगर आप साल दो साल का उन्हें टाइम देते हैं और उन्हें ये समझाते हैं कि मुझे कोई और रिश्ता नहीं चलेगा, मुझे तो वही आदमी चाहिए, तो धीरे-धीरे आपके पेरेंट्स कन्विंस हो जाते हैं। टाइम बहुत सारी चीजें सिखाता है और डालता है, तो आपको टाइम भी देना होगा और ये समझना होगा कि मैंने आज बात करी और कल मेरे पेरेंट्स मान जाए, ऐसा कभी भी नहीं होगा। आपको समझना है अगर मेरा चार पांच साल पुराना रिश्ता और मेरी एज अप्रोक्सीमेटली शादी के पास आ गई है तो प्लीज अभी भी मत छुपाओ, उन्हें बताओ प्लीज। टिप नंबर सिक्स, हमेशा क्वालिटीज बताओ, हमेशा अच्छी अच्छी क्वालिटी बताओ। कोई टीवी प्रोग्राम देख के बता सकते हो कि नहीं रोहन तो ये चीजें बहुत अच्छी करता है या प्रीति ये चीज बहुत अच्छी करती है। कि ऐसी ऐसी क्वालिटीज उनकी जरूर इंडिकेट करो कि वो मेरे साथ बहुत अच्छा लगता है, देखो ये फोटोग्राफ में हम दोनों कितने अच्छे लग रहे हैं। इस तरह की आपको पॉजिटिव चीजें बतानी है। जितनी आप पॉजिटिव क्वालिटी उनके स्टैंडर्ड के हिसाब से बताओगे कि देखो मम्मा हम ऐसे करते हैं ना, ये भी ऐसे करते हैं, इनका ये चीज बहुत अच्छी है। आपको ये समझना पड़ेगा कि आपके पेरेंट्स की रग क्या है, क्या ऐसी चीज है जो आपके पेरेंट्स को कन्विंस नहीं कर रही है। पैसे हो सकते हैं, उनकी कास्ट हो सकती है, उनकी फैमिली में कोई और टूटी हुई मैरिज हो सकती है, सुनी सुनाई कोई बात हो सकती है कि वो ऐसा करते हैं इसलिए उनके घर पे कोई अपनी लड़की या लड़का नहीं भेज रहा है, कोई भी कोई बिचौलिए की बात हो सकती है, दस चीजें हो सकती हैं जो पेरेंट्स नहीं मानते हैं, उस चीज पर अटक जाते हैं। आपको वो अटकी हुई बात पकड़नी है कि उस चीज को छोड़ के बाकी आपको सभी बातों पे प्रेशर, पॉजिटिव इम्पैक्ट इतना डालना है कि आज नहीं तो कल वो उस चीज को कन्विंस हो जाए। आपको समझना पड़ेगा कि वो क्या चीज है जो उनको अटका रही है। And tip number seven, most important tip is counselling.
अगर आपको लगता है कि आपके पेरेंट्स अभी भी नहीं मान रहे हैं तो उनको काउंसलिंग के लिए लेकर आएं। आपको ज़रूर ऐसा लगेगा कि हाय मेरे पेरेंट्स नहीं मानेंगे या बोलेंगे तो कोई नया ही टंटा और चोचला है कि भाई अब तो हम बाहर किसी इंसान के पास जाके अपनी फैमिली लाइफ डिस्कस करें। तो अपने पेरेंट्स को समझाएं ये मेरी लाइफ का डिसीजन है, मैं कहीं बाहर जाके करूं या भाग जाऊं, इससे बेटर यही है कि हम बैठ के इस चीज़ को सॉल्व कर लें। और अगर काउंसलर ये कहता है कि मुझे नहीं करना चाहिए तो मैं मानूंगी आपकी बात या मैं मानूंगा आपकी बात, but let's go and take help of a professional counsellor. Counselling, pre marital counselling, जिससे मैं ये मैरिज से पहले की काउंसलिंग बोलती हूँ, इस पर मैंने बहुत अच्छा वीडियो भी बनाया है। प्री मैरिटल काउंसलिंग के रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं। अगर 100 केसेस मैंने लिए हैं तो उसमें से 99 की शादी अच्छे से हो जाती है। तो प्लीज प्री मैरिटल काउंसलिंग कराएं, इससे डरे नहीं कि हम अपना इशू या हिस्सा बाहर क्यों लाएं। बहुत बार डर होता है सोसाइटी को लेके पेरेंट्स की नज़र में, बहुत बार उनके रिलीजियस स्टैंडर्ड्स होते हैं वो उसको नहीं छोड़ना चाहते, या कोई बड़ा है उसके सामने मैं क्या मुंह दिखाऊंगा या उसे क्या बताऊंगा, ये भी बहुत सारी चीज़ें पेरेंट्स को विवश कर देती हैं सोसाइटी या लोगों के हिसाब से एडजस्ट करने में। तो काउंसलिंग बहुत हेल्प करती है। आशा करती हूँ कि ये टिप्स आप हेल्प कर पाएंगे। इंटर कास्ट, आउटर कास्ट, किसी भी तरह की मैरिज। देखिए मैं तो सिर्फ पर्सनली ये समझती हूँ मैरिज दो सोल्स का मिलन है, का नाम, जात, धर्म ये सब हमने बनाए हैं और अगर हम चाहें तो इन्हें तोड़ भी सकते हैं अगर हमारे बच्चे खुश हैं तो। बाकी ये हर किसी की इंडिविजुअल सोच का नतीजा है। आप जैसा सोचते हैं आप वैसा करिए, लेकिन अगर आप किसी से सच्चे दिल से प्यार करते हैं तो लड़े जरूर, अपने पेरेंट्स से बात तो करके देखें, उसे सिर्फ छोड़े नहीं कि होगा ही नहीं और मैं मेहनत ही नहीं करूंगा। अगर आपको वो स्पार्क मिलता है, आपको वो प्यार मिलता है तो अपने पेरेंट्स से बात जरूर करें, एफर्ट्स जरूर दें। आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपको हेल्प कर पाई है। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।